आज के दिन मैं आपसे एक मित्र के रूप में एक साथी के रूप में तीन बातों का आग्रह करूंगा और मुझे विश्वात है कि मेरा याग्रह आपके लिए भी हो सकता है संक्र्प बन जाए पहला कुछ न कुछ नया इनोवेट करने की आदत को नए तरीके से करने की आदत नए चीज खोच करके करने की आदत इसको जिन्दगी का हिस्सा बनाईए और मैंने देखा है कि इस प्रकार की जिन्दगी गुजारने वाले हमारे जवान की क्रियेटिविटी देश के लिए बहुत कुछ नई चीज़ ला सकते हैं अब थोड़ा स आधान दीजिए कुछ न कुछ इन्वेट करने का देखिए हमारे सुरक्षाबलों को क्योंकि आप अनुभव के आधार पर इन्वेट करते हैं रोज मराप से जीस प्रकार से जूचते हैं उसमें से निकालते हैं बहुत बड़ा राब होता है दूसरा मेरा आग्रह है और व कि अपने जीवन का हिस्सा बनाए रखी ओ और तीसरा को हम सबके अपनी अपनी मात्रुभाशा है अब हम बहुत लोग हिंदी बोलते भी हैं हम मैं से कुछ लोग अंगरेजी भी बोलते हैं इन सब से तो हमारा स्वाभाव किनाता रहता है लेकिन जब ऐसा सामोई जीवन हो बाठा हुआ है देश के हर कोने के नवजवान बैटे हुए है अलग-अलग मात्रु भाषा के नवजवान बैटे हुए है तब मैं आप से एक और आगर करता हूं कि मात्रु भाषा वो जानते हैं आप हिंदी जानते हैं अंग्रेजी जानते हैं क्यों अपने किसी एक साथी के बात से भारत की कोई एक और भाषा आप जरूर आत्मसाथ कीजिए शीखिए आप देखना वो आपके बहुत बड़ी ताकत बन जाएगी आप जुरूर देखेंगे यह बातें आप में एक नई उर्जा का संचार करेगी